वीडियो को मिस्स मत करें और अगर आप मेरे चैनल पे नियू है और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब भी करें सो स्टार्ट करते हैं हम अपनी फर्स रेमेडी जिसमें है हमारे पास लाइम देन मैं इसमें यूज करी हूँ पिटेटो और उसके बाद हम इसमें एड करेंगे ग्रीन टी ग्रिंटी भी आपके घर में इजी ली अविलेबल होगी तो अब हम काट रहे हैं लाइम को और जो उसका जूस है उसको एक्स्ट्रेक्ट करेंगे यहाँ पर जो कॉंटिटी है आप अपने मर्जी के एक वाटिंग लेशर पे हैं इतना भी आपने अपने अपने पेज़ पे अगर दो लोगों के लिए अपलाई करना है तो ज्यादा ले ले लिए तो लाइम का जूस जो है उसको स्क्वीज करेंगे और उसके जो बीज हैं उनको हम निकाल लेंगे इसमें मैं डाल रही हूँ पटाटो जूस पटाटोस को आप में क्रश कर लेना है उसका जूस कर लेना है बहुत ही सिंपल बेह तो अब हम इसमें डाल रहे हैं दो टेबल स्पून जूस के, क्योंकि मेरे पास स्पून चोटा है, तो इसलिए, और अब हम इसमें डाल रहे हैं, ग्रीन टी, ये भी हाफ टेबल स्पून ग्रीन टी है, और इसको अच्छी तरह से हम कर लेंगे, मिक्स, मिक्स करना बहुत ज़्यादा जरूरी है, तभी आपक से मिक्स हो चुका है, अब हम एक ब्रेश की हल्प से या पोटन बोल की हल्प से इसको अपलाई करेंगे, अपने फेस पे, अपने नेच पे, अपने हैंड पे, ये जो सिम्पल सी रेमेडी है, बहुत ही ज़्यादा इसके रिजर्ट्स अच्छे हैं, और याद रहे हैं, मैं और आप इस रेमेडी को अपलाई कीजिए, बीक्स में तीन से चार दफा, और देख सकते हैं कि स्किन कैसी शाइन कर दिया है, तो अब हम मूब करते हैं हमारी स्टेकिंड रेमेडी की तरफ, और उसके लिए भी हमें यहाँ पे लाइन चाहिए होगा, तो हमने लाइन को स्क हमें एड कर रहे हैं, हल्दी पाउडर, और इसके बाद हम इसमें एड करने जा रहे हैं, हमारा लास्ट इंग्रेडियंट है, वो है ऐलोवेरा जेल, मेरे पास यहाँ पे घर का फ्रेश ऐलोवेरा जेल अवेलेबल नहीं था, तो आइम यूजिंग मार्किट का ऐलोवेरा यह अच्छा होता है, तो आप इसे भी यूजिंग कर सकते हैं, और एलोवेरा जेल तो पिर सके लिए बहुत है, आपके बालों के लिए बहुत ज़्यादा बैस्ट में ग्लो लाता है, और आप इसे यूजिंगे इस रेमिडी को बहुत ही ज़्यादा सिंपल है, इसे अच् मिनट के लिए छोट देना है उसके कोई भी साइड इपेक्ट नहीं है विकोज मैं इसे हुद भी यूज कर चुकी हूँ आपके साथ शेयर करने से पहले तो आप हम इसे ठंडे पानी से वाश करेंगे और आप देखिएगा कि आपकी स्किन बहुत जादा शाइन करेगी और ए झाल